नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। बिहार में बेकाबू होते कोरोना वायरस का संक्रमण थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। कोरोना वायरस अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग लोगों को अपनी चपेट में लेता जा रहा है और स्थिति काफ़ी भयावह बन चुकी है। इसी बीच अब बिहार में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव सरकार पर लगातार हमलावर नजर आ रहे हैं। एक बार फिर से उन्होंने Facebook पर एक वीडियो शेयर करते हुए नीतीश सरकार की पोल खोल तस्वीर सामने लाकर रख दी है। इसके साथ उन्होंने वीडियो में आंकड़े को प्रस्तुत करते हुए पूरे स्वास्थ्य सिस्टम पर बड़ा आरोप लगाया है और इसके साथ पोल खोल तस्वीर भी सामने लाकर रख दी। तेजस्वी यादव ने सुबह सुबह एक वीडियो दाग कर बिहार के स्वास्थ्य व्यवस्था पर सवाल खड़ा किया है। तेजस्वी यादव ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट Facebook पर शुक्रवार की सुबह एक वीडियो पोस्ट किया। इस वीडियो में आंकड़ों के आधार पर बिहार सरकार के दावों की पोल खोलने की कोशिश भी की। तेजस्वी ने इस वीडियो के माध्यम से कहा है कि हालात से लाचार, व्यवस्था से बीमार, अब नहीं रहेगा बिहार, बदलो सरकार बदलो बिहार का नारा दिया। और तेजस्वी यादव जो वीडियो शेयर किए उसमें उन्होंने बताया कि 2019 में भारत के नीति आयोग ने भारत के राज्यों को रैंक दी तो बिहार को 21वें नंबर पर रखा गया। इसके पीछे की वजह बिहार में डॉक्टरों की कमी, अस्पतालों का बुरा हाल को बताया गया। साथ ही इस वीडियो में यह भी बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने नीतीश सरकार ने खुद माना है कि ज़रूरत की तुलना में हमारे पास सत्तावन फीसदी डॉक्टर और इकहत्तर फीसदी नर्सों की कमी है। तेजस्वी यादव ने इस वीडियो के जरिए बिहार स्वास्थ्य व्यवस्था पर आरोप भी लगाया। बिहार सरकार पर भी उन्होंने कई सवाल किए। बिहार में ना तो कोरोना टेस्ट ठीक से हो पा रहा है, ना ही इलाज, लेकिन सीएम नीतीश कुमार और उनके सहयोगी दलों को चुनाव के अलावा कुछ और दिख ही नहीं रहा। तेजस्वी यादव ने यह भी आरोप लगाया कि कोरोना काल में लोगों के स्वास्थ्य के बदले कुर्सी कुमार को अपनी कुर्सी का स्वास्थ्य दिख रहा है। तो तेजस्वी यादव कई दिनों से सीएम नीतीश पर हमलावर नजर आ रहे हैं, चाहे वो बाढ़ का मुद्दा हो या फिर कोरोना काल का मुद्दा हो, लगातार सीएम नीतीश पर वो निशाना साध रहे हैं और कई तस्वीरों का जिक्र करते हुए वो कहीं ना कहीं सवाल भी करते नजर आ रहे हैं। इससे पहले वो बाढ़ को लेकर भी सीएम नीतीश पर हमलावर नजर आए, इलाकों में भी वो गए, मधुबनी का दौरा किया उन्होंने, वहां पर जाकर लोगों से बातचीत भी की, बाढ़ पीड़ितों के हालात को भी समझा, इसके साथ आर्थिक मदद भी की। ये वीडियो भी खूब वायरल हुआ सोशल मीडिया पर। इसके साथ तेजस्वी यादव कोरोना काल को लेकर भी सरकार पर हमलावर नजर आ रहे हैं। लगातार हर तस्वीरों का जिक्र करते हुए वो सीएम नीतीश पर बड़ा हमला बोल रहे हैं। इस बीच चाहे एनएमसीएच की बदहाली की तस्वीर हो, पीएमसीएच में रेप की खबर हो या फिर दरभंगा मेडिकल कॉलेज में आइसोलेशन वार्ड में घुसकर गुंडई वाली खबर, हर खबर पर वो सीएम नीतीश की खबर लेते नजर आए और लगातार उन्होंने ट्वीट करके Twitter बम फोड़ा, सीएम नीतीश पर सवाल किया और एक बार फिर से उन्होंने स्वास्थ्य व्यवस्था पर सवाल किया। हालांकि आपको बता दें कि गुरुवार को स्वास्थ्य विभाग के मुखिया मंगल पांडे ने दौरा भी किया, अलग अलग हॉस्पिटल में वो गए, पीपीई किट पहन के गए, तब भी लोग अब उन पर आरोप लगा रहे हैं, विपक्ष लगातार आरोप लगा रहा है कि जब इतनी भयावह स्थिति हो गई तब मंगल पांडे जी की नींद खुली और तब वो जाकर दौरा कर रहे हैं। तो एक तरफ जहां बिहार में कोरोना का संक्रमण बढ़ता जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ सियासत भी खूब हो रही है और तेजस्वी यादव अब रुकने के मूड में नजर नहीं आ रहे हैं, मोर्चा उन्होंने संभाल लिया है। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4nation. नमस्कार।